कितना स्पष्ट होता आगे भढ़ते जाने का मतलब अगर दसो दिशाएं हमारे सामने होती हैं हमारे चारोड नहीं कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते होते बाकी सब रुगा होता मैंने अक्सर इस उल जलूल दुनिया को दस सिरों से सोचने और वीज हातों से पाने की कोशिश में अपने लिए बहुत मुश्किल बना लिया है शुरू शुरू में सब यहीं चाहते हैं कि सब कुछ शुरू से शुरू हो लेकिन अंद तक पहुँचते पहुचते हिम्मत हार जाते हैं हमें कोई दिल्चस्पी नहीं रहती कि वह सब कैसे समाप्त होता है जो इतनी धूमधाम से शुरूबा था हमारे चाहने पर दुर्गम वनों और उचे परवतों को जीतते हुए जब तुम अंते मुचाई को भी जीत लो तब तुमें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचाब तुम में और उन पत्थरों की गठोरता में जिने तुम ने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला तुफान जहलोगे और कांपोगे नहीं तब तुम पाऊगे कि कोई फर्क नहीं सब कुछ जीत लेने में और अंद तक हिम्मत नहाण